काईज यह है अलग-अलग तरीके की सूपर ग्लू जो चीज फैवी क्विक के अंदर आती है जो चीज फ्लैक्स क्विक के अंदर आती है वो चीज दोस्तों इन सूपर ग्लू के अंदर बेसिकली केमिकल आता है जिसका नाम होता है साइनो अक्राइलेट जो की बहुत जादा जल्दी और बहुत मजबूती से चीजों को चिपका देता है आपको भी पता होगा फैवी क्विक यूज करते ही होगे तो वही चीज इन सारे सूपर ग्लू में लेकिन आज हमने सुचा कि अगर हम इस चीज को चिपकाने में यूज ना करके अगर फैवी क्विक के उपर चले तो क्या होगा कैसा experience रहेगा हमारे जूते चपलगा क्या हाल होगा सारी चीजे टेस्ट करने वाले तो यहां पर हमने एक पूरा देखो यह बैड सा बनाया है क्योंकि अगर फर्श पर फैवी क्विक डालेगे तो उस पर भी चिपक जाएगी इसलिए हमने थोड़ा safe रखन क्योंकि भाई यह जो superglue है यह काफी ज्यादा चिपका सकती है हमारे जो skin है वह उखड़ के आ सकती है जहां रखना आंख मांक में जाए तो problem हो सकती है प्लीज ट्राइ मत करना शुरू करते हैं अब दोस्तों यह जो platform है यह 6x3 इंचिस का platform है लोग कैसे बैट गया के लिए चलो कोई नी खोलो जल्दी जल्दी और इस पर डालो तो काई यहां पर जो superglue है उसको खोलना शुरू करते द्यान से खोलना तो यहां पर भाई यह गई फैविक हमने इसके उप़ डाल दी है यह यह वैसे इतनी सारी आते लेकिन इतनी बड़ी जगापर डालने पर दे को फील ही नहीं हो रही है फैलाने के लिए कुछ चैयोंगा इसके आंक में जा रही है बहुत तेज अब यहां अब ज्यादा नहीं जा रही हैं आखो नाक में पहलाओ फैलाओ यहार नहीं तो यह यहां पर हमने बड़ी मुश्किल से इसको फैला दिया है जैसे कैसे करके बहुत ते स्मेल आ रही है हाथ वाथ भी लग दी तो अब वारी है इसको टेस्ट करने की क्या होता है तो यहां पर भाई साब मैं इस पर चलने की कोशिश करता हूं और यार थोड़ी खराब होगी यह यहां पर मैंने रखा पहला पैर यह मैंने रखा दूसरा पैर और यहां पर देखो यह किस तरीके से उख़ड रहा है और यहां पर यहां पर फिसलन भी है और मैं इसके उपर बिलकुल भी गिरना नहीं चाहरा रहा है इसको बैसे रोग देते हैं इसकी जगह पर और फिर द लो मैं भी ऐसे खड़ा रहता हूं और देखते हैं क्या होता है तो गाइज मैं यहां पर लगभग 30-40 सेगेंड के लिए रुख गया और अब यार गाइज मेरा जो जूता है वो यहां पर चिपक चुका है बड़ी ही अजीब तरहीं से कता रड़ा गाइज दोनों चिपक अगरब क्रीद के दौड़्यक सिरकैंड कर दूख बंचिश तो करूं तो रही च再ए कल ग्ले उल्स पर तो बियाद jede कवंच संगली ऊबञए यहां पर जो मेरा जूता है क्अनु यहां पटरनागक तरीक आस पर इस पर गाइस अब यह जो जूटता है ना मेरा यह इस पर बड़ा ही खतरना तरीके से चिपक गया और देखो यह जो है देखो पूरे पट्टे को अपने साथ उखा रहा है अब यार देखो एक बार यहां पर जो चपल है फट गई है अब यहां पर चपल का टुकड़ा ही आ गया है और आधी चपल इसी पर रह गई है यार अमारी नहीं पर उखाड तेरीको आटा हटा तो हटा जैसे आटती वैसे अटा आओ इतना तगड़े तरीके से चिपक चुकी है उसको अटा दूसरी को टा पैर से उठा हां से मत खीचो पैर उठाने कोशिश करो इसको पैर निकाल लो इसमें देखो कितना मजबूती से इसको चिपकाता है मेरा जूता है ना में को विश्वास है कि यह इस पूरे बोड़ को डालेगा और यह जो चपल है देखो इन्होंने ऐसे इसको उठा लिया अपर जार इतिक अधिस मेलाती इसकी आखो में जाती है ब मेरा मेरा जूता चाहिए निकाल मेरा जूता चाहिए रहा जूता है कि देखो तुम उधर क्या देख रहे यह देखो ड़ाइज यहां पर क्या बोले क्या बोले ओशिट अभे यार जो सोल है वह इस पे चिपड़ गया अभे यार यह तो बड़ाई खतरना करी किसे अठीया इसको आओ इस तो एक रखे करें निया कि तुट शुकी है तो दूसरे का जैसे भी क्या करें काम करना मैं बताता हूं एक चप्पल इसके बचेना वैसे बची निये किसी के बाद मंदर जाना थोड़ा इंतजार करना हो सकता है वद्वान तुमको बढ़ित देने हैं तो भाई साब कुछ ऐसा होता है जब हम फैवी कुट के उपर चलने की कोशिश करते हैं हाल देखो एक बार क्या हुआ है और ये वाला अब तो हो सकता है कि ये वाला भी चिपक जाओ नहीं ये वाला तो जो है जैसे कैसे करके हट गया तो यहां पर भी काफी चिपक गया लेकिन वह तो जो है भाई सब भैंकर तरीके से फट गया तो गाईज यहां पर आप लोग देख सकते हो कि यह हाल होता है जब हम फैवी कीट के उपर चलने की करते हैं कोशिश ऐसे माक्स रह जाते हैं या उसे रह जाते हैं यह जो कुछ भ यह जो किया किया कि अज़ी किस्ट गया गाई बड़ी मुश्किल दे उपर का इससा अट आ है या आक और गले बहुत भैंकर असर हो गया इसका फिज ले उखाल ले उखाल ले आ गई देना मेरे को दे दो यह जो चंपल है वह अट चुकी है इस प्लाइबोर्ड के उपर से प्रवक चंपल का कुछ नि बिगाड़ पाई देखो चंपल ऐसे एक दम सही है वह तो आप लोग देख सकते हो कि ऐसा होता है जब हम कोशिश करते हैं फैवी क्विक के उपर चलने की क्या बोले मतलब देख लो आपके सामने हालत है एक चंपल यहां चिपकी ती उसका यह ह हाल हुआ है दो यहां चिपकी थी उनका यह हाल हुआ है और यहां जूता चिपका था तो गाइस अगर आपको इस ती इस में मसा आया कर आपको यह वीडियो देखने मजा है देखो यार हम तो थोड़े परेशान से हो गया अभी इस इसकी जो स्मेल है ना उसकी वज़े से आखों में जाजा करके पानी आ चुगा है लेकिन अगर आपको मजा है तो आप लोग प्लीज लाइक का बटन जरू से दबा देना हम जस्ट चेक करना चाहरे थे कि अगर फैविक के ऊपर चला जाए तो क्या होता है तो भाया कुझ ऐसा होता है मतलब की जाएंगे आप के लिए तो चलो फिर मिलते हैं ली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार बाइबाए